Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं मनोज शर्मा और आज की क्लास में हम करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर ADMISSION OF PARTNER आगे कंटिन्यू। आपको याद हो, इसको हम T S Grewal text book से कर रहे हैं। अब तक इसके वन टू फिफ्टी क्वेश्चन हो चुके हैं, आज फिफ्टी वन से स्टार्टिंग करते हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है यहाँ से फिफ्टी वन से, क्योंकि इसके अंदर हमें जो है एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट और रिजर्व और एक्यूमुलेटेड लॉसेज का ट्रीटमेंट करना है, यानी कि उनकी जर्नल एंट्री पास करनी है। मैं क्वेश्चन रीड करता हूं, उसके बाद डिस्कस करते हैं किस तरीके से जर्नल एंट्री पास होगी। आप अपनी बुक में देखिए इक्यावन लिखा है, Ram and Shyam were partners in a firm sharing profit and losses in the ratio of two is to one. Ram और श्याम दो पार्टनर हैं, उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो बता रखा है टू is to one. कहता है Mohan was admitted for one third share in the profit, और मोहन को उन्होंने एडमिट किया है वन थर्ड प्रॉफिट के लिए। On the date of Mohan's admission, जिस टाइम मोहन का एडमिशन हुआ उस टाइम की बात कर रहे हैं। The balance sheet of Ram and Shyam showed general reserve two lakh fifty thousand and credit balance of rupee fifty thousand in profit and loss account. Time Mohan का एडमिशन हुआ उस टाइम बैलेंस शीट में जनरल रिजर्व अपीयर है टू लाख फिफ्टी का और P and L account credit balance है फिफ्टी थाउजेंड का। Pass necessary journal entry on the treatment of these items on Mohan's admission. तो हमें यह बताना है कि मोहन का जब एडमिशन हुआ उस टाइम पे जर्नल एंट्री क्या पास करेंगे। देखो, ये जितने भी एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट या लॉसेज होंगे इनके अंदर हमेशा राइट जो होगा ओल्ड पार्टनर का होगा, न्यू का कुछ नहीं होगा, क्योंकि ये जो बेसिकली अर्न कर रखे हैं ये ओल्ड पार्टनर ने कर रखे हैं और उनकी ओल्ड रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो एंट्री कैसे पास करते हैं देखो, ये यहां पर आ जाओ, पांच कॉलम खोल लो, date, particular, L F, debit amount, credit. L F में तो कुछ लिखना नहीं, डेट गिवन है तो डेट में पुट कर दो। अब यहां पर जो है सबसे पहले आओ देखो जर्नल रिजर्व लिखो, आपको क्वेश्चन में मेंशन है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। ये तो एक ही साथ एंट्री पास कर देंगे दोनों की, अलग भी कर सकते हैं कि जर्नल रिजर्व को अलग डिस्ट्रीब्यूट कर दो और प्रॉफिट एंड लॉस को अलग। अच्छा, प्रॉफिट एंड लॉस के दो बैलेंस हो सकते हैं, डेबिट और क्रेडिट। साइलेंट है तो हमेशा क्रेडिट बैलेंस होगा, फेवरेबल यानी कि प्रॉफिट है, या वो क्लियर बोल दे कि क्रेडिट बैलेंस, क्रेडिट का मतलब प्रॉफिट वाला बैलेंस। डेबिट जब बोलता है तो इसका मतलब लॉस है, उसमें कैपिटल अकाउंट डेबिट होंगे क्योंकि उनसे टेक ओवर करना है। ये एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है और यहां लिख दो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जो आपको क्वेश्चन में दे रखा है, क्रेडिट बैलेंस क्लियर मेंशन है, वो क्वेश्चन में बता रखा है रुपी फिफ्टी थाउजेंड, टोटल बन गया थ्री लाख रुपी। देखा जाए it is the accumulated profit. इसके ऊपर राइट किसका है, ओल्ड पार्टनर का। तो यहां पर जो जो पार्टनर है, एक तो दे रखा है राम, लिख दो राम्स कैपिटल अकाउंट। क्यों क्रेडिट किया, क्योंकि उनकी कैपिटल इंक्रीज होगी। और टू लिख दो श्याम्स कैपिटल अकाउंट।
कितना कितना अमाउंट आएगा ये देखो, ये टोटल एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट हो गया थ्री लाख। जनरल रिजर्व भी प्रॉफिट का पार्ट है, पी एंड एल भी क्रेडिट बैलेंस है, फेवरेबल बैलेंस है, ये दोनों मिलाकर थ्री लाख है। पार्टनर को डिस्ट्रीब्यूट करो उनकी ओल्ड रेशियो में, ओल्ड रेशियो क्वेश्चन में मेंशन है, नोट करो कितनी दे रखी है, टू is to one, इसमें डिस्ट्रीब्यूट कर दो। करते हो तो इसका तो आएगा टू लाख रुपी और इसका आएगा वन लाख। कैसे आया वो भी समझ लो। अब यहाँ ये रहा टोटल बना थ्री लाख रुपी, लिखो थ्री लाख और इसको मल्टीप्लाई कर दो इनकी रेशियो में, कितनी थी टू is to one, ये रही है। डिवाइड करो थ्री, कहां से थ्री आया ये रहा, दोनों का सम मिलाकर थ्री, और ये लिखो थ्री लाख और इनटू अपॉन में तो थ्री आएगा टोटल और ऊपर इसका शेयर वन, ये आ गया वन लाख। ये क्लियर हो गया। अब इसकी नरेशन लिख दो, दो general reserve and P and L balance distributed to old partner capital account, in old ratio भी लिख दो। ये लो जी, ये बन गई। ये क्लियर हो गया। हमने इनको क्रेडिट क्यों करा, नोट करो पार्टनर कैपिटल को। देखो जब कभी भी आप पार्टनर को क्रेडिट करोगे तो इसका मतलब पार्टनर की कैपिटल इंक्रीज है, और याद रख लो जब भी कैपिटल इंक्रीज होगी तो क्रेडिट और डिक्रीज होगी तो डेबिट। अदरवाइज मैंने कई क्लास में बता रखा है, यदि किसी पार्टनर को कुछ फर्म ने पे करना है तो उसकी कैपिटल क्रेडिट करते हैं, उससे कुछ लेना है तो कैपिटल को डेबिट करते हैं। क्लियर हो गया। अब अगला क्वेश्चन आएगा, उसमें लॉस भी है तो उससे और आपको क्लियर हो जाएगा। अब क्वेश्चन करते हैं बावन। मैं बावन को रीड करता हूं, आप देखिए लिखा हुआ है X and Y are partners in a firm sharing profit and losses in the ratio of three to two. दो पार्टनर है, उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो बता रखा है three to two. First April two thousand twenty three they admit Z as a partner for one fifth share in profit. एक नए पार्टनर को एडमिट किया जेड को। On that date there was a balance of rupee one lakh fifty thousand in general reserve and debit balance of rupee twenty thousand in the profit and loss account of the firm. यानी कि फर्म के पास लायबिलिटी साइड में जनरल रिजर्व है, असेट साइड में पी एंड एल है, क्योंकि डेबिट बैलेंस का मतलब है वो असेट साइड का दिखा रखा है, लॉस है। कहता है pass necessary journal entry regarding adjustment of reserve and accumulated profit loss. तो कैसे एंट्री पास करते हैं वो देखते हैं। तो जी यहां पर आ जाओ, सबसे पहले तो डेट डाल दो आप, इस क्वेश्चन में डेट मेंशन है तो डेट लिख दो टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री लिख दो, और यहां लिख दो अप्रैल फर्स्ट लिखा हुआ है। अब पहली एंट्री तो बात करते हैं जनरल रिजर्व की, तो जनरल रिजर्व को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, तो जनरल रिजर्व हमने पार्टनर को देना है तो उनकी कैपिटल इंक्रीज करनी है तो कैपिटल क्रेडिट होगी, ऐसे याद रखो। यहां लिखो जनरल रिजर्व, अमाउंट लिख दो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ये रहा, और टू कर दो यहां पर, किस किस है, दो पार्टनर है, एक तो एक्स, एक्स कैपिटल अकाउंट और दूसरा कर दो to Y capital account. Clear है। दोनों को ट्रांसफर करेंगे और कौन सी रेशियो में ट्रांसफर करेंगे, ओल्ड रेशियो में। ओल्ड रेशियो दे रखी है क्वेश्चन में three is to two. Clear है। कैपिटल क्यों क्रेडिट की, लॉजिक समझ लो, क्योंकि कैपिटल इंक्रीज होंगी जब जनरल रिजर्व को हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो।
ये ये वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है, दोनों में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो एक को तो आएगा नाइन्टी थाउजेंड लिख दो, एक को आएगा सिक्सटी थाउजेंड। कैसे आया वो भी समझ लो। वन लाख फिफ्टी थाउजेंड लिखो पहले, जो दो पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट करना है कैसे करते हैं वो समझ लो। दोनों का सम करो, वो तो डिनोमिनेटर लिखो, जो पहले वाले का रेशियो लिख दो एक्स का, ऐसे ही दूसरे के लिए करो वन फिफ्टी इंटू दोनों का सम करो फाइव और ऊपर लिखो उसका शेयर टू, ये आ गया सिक्सटी। ये क्लियर है। अब इसकी नरेशन लिख देते हैं। नरेशन में लिख दो general reserve divided between the old partner, तो इन ओल्ड रेशियो। अब इसमें एक और एंट्री आ रही है, उसकी पास करते हैं एंट्री। अब करते हैं एक सेकंड एंट्री जिसमें P and L debit balance है और पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट करना है ट्वेंटी थाउजेंड, तो उस केस में लॉस है वो, और लॉस होगा तो उनकी कैपिटल रिड्यूस होगी, तो कैपिटल को तो डेबिट करो। लिखो यहां एक्स कैपिटल अकाउंट डेबिट। काफी आसान है, सोच के करोगे कभी मुश्किल नहीं लगेगा। क्यों डेबिट करते हैं क्यों क्रेडिट, हर कॉन्सेप्ट क्लियर करके चलो। डेबिट और टू करो यहां प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, ये रहा, कितना अमाउंट दे रखा है ट्वेंटी थाउजेंड लिखा हुआ था, ये रहा। ये इन दोनों की ओल्ड रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा, नोट कर लेना। ओल्ड रेशियो क्वेश्चन में दे रखी है थ्री is to to, मैं लिख देता हूं यहां, ये रहा, इस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करो इसको। करते हो तो एक का तो आएगा ट्वेल्व थाउजेंड लिख लो, एक का आएगा एट थाउजेंड। कैसे आया वो भी समझ लो। ट्वेंटी को बांटना है दो पार्टनर में, तो पहले ट्वेंटी थाउजेंड लिखते हैं, इनटू करते हैं, जितने पार्टनर हैं उन सबका टोटल करो शेयर का, फाइव बना, ऊपर लिखो थ्री, ये तो इसका आ गया एक्स का, ऐसे ही लिखो वाई का, अपॉन में तो फाइव और ऊपर इसका शेयर टू, तो ये बन गया एट। क्लियर हो गया। अब इसकी नरेशन लिख दो। नरेशन में लिखो accumulated loss distributed between old partner, और ये भी लिख दो इन ओल्ड रेशियो। चलो जी, इस क्वेश्चन में अब ये दो पॉइंट थे, एक था, था आपके पास प्रॉफिट, तो प्रॉफिट से कैपिटल इंक्रीज है इसलिए उनकी कैपिटल क्रेडिट करी। ये था एक्युमुलेटेड लॉस क्योंकि डेबिट बैलेंस था, जो डेबिट बैलेंस है हमेशा लॉस होंगे, याद रख लेना। It will be written off by the old partner. और जब भी कोई चीज रिटर्न ऑफ करते हैं पार्टनर, याद करो जैसे गुडविल रिटर्न ऑफ, तो कैपिटल को क्या करना पड़ता है डेबिट। ऐसे ये पी एंड एल हमारे लिए क्या है, एक्युमुलेटेड लॉस है एसेट साइड, इसको बोलते हैं फिक्टिशियस एसेट्स। ये राइट ऑफ होगी और कोई भी चीज राइट ऑफ होगी तो पार्टनर कैपिटल अकाउंट रिड्यूस होंगे क्योंकि वो फर्म के लिए लॉस है। क्लियर है। अब ये तो हो गया हमारा बावन। ये अब क्वेश्चन करते हैं तिरेपन, और तिरेपन के पांच पार्ट हैं। पहले फर्स्ट पार्ट को करते हैं, मैं क्वेश्चन रीड करता हूं, आप देखो। लिखा है X Y and Z are partners sharing profit and losses in the ratio five is to three is to two. तीन पार्टनर है ओल्ड, उनका रेशियो दे रखा है। They admit W as a partner for one six share. उन्होंने अपने यहाँ फोर्थ पार्टनर को एडमिट किया वन सिक्स के लिए। Following is the extract of the balance sheet on the date of admission. हमें बैलेंस शीट में कुछ आइटम दिखा रखी है। मैंने आपको उस दिन भी बताया था एक्सट्रैक्ट का मतलब है खाली जिन आइटम का डिस्कस कर रहा है वही दिखाएगा बैलेंस शीट में, ये पूरी बैलेंस शीट नहीं है, उसी को बोलते हैं एक्सट्रैक्ट बैलेंस शीट।
Pass necessary journal entry, हमें जर्नल एंट्री पास करनी है इनको डिस्ट्रीब्यूशन की। लायबिलिटी साइड में तीन आइटम नजर आ रही है, देखो जनरल रिजर्व है, कॉन्टीजेंसी रिजर्व है, पी एंड एल है, तीनों ही एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट और रिजर्व है, तीनों को पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। असेट साइड में एडवर्टीजमेंट सस्पेंस है, ये रिटर्न ऑफ कर देंगे बाय the partner, और दोनों केस में ओल्ड पार्टनर यूज होंगे, ओल्ड रेशियो यूज होगी। याद रख लो, जब भी डिस्ट्रीब्यूशन होगा पार्टनर को न्यू रेशियो का कोई रोल नहीं होगा। कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं देखो, भी मैंने आपको बताया पार्टनर को हम कुछ देंगे तो उनकी कैपिटल इंक्रीज करेंगे, तो कैपिटल अकाउंट तो होंगे क्रेडिट और डेबिट क्या होंगे, ये जो आपके रिजर्व और एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स हैं। लिखते जाओ, सबको इकट्ठी भी कर सकते हैं और अलग अलग भी। लिखो general reserve account debit, amount दे रखा है ये रहा, अमाउंट है थर्टी सिक्स थाउजेंड, लिख दो थर्टी सिक्स थाउजेंड। दूसरा लिखो कॉन्टीजेंसी रिजर्व, जी कितना अमाउंट दे रखा है ये सिक्स थाउजेंड, और एक और दे रखा है आपको प्रॉफिट एंड लॉस, वो भी लिख दो डेबिट बैलेंस, ये दे रखा है एटीन थाउजेंड। इन सब का हम यदि सम करते हैं तो सिक्सटी थाउजेंड बनता है। ये डिस्ट्रीब्यूट होगा पार्टनर में। कितने पार्टनर थे? तीन। एक तो लिखो एक्स कैपिटल, एक लिखो वाई कैपिटल, तीनों ओल्ड पार्टनर, न्यू पार्टनर का कोई रोल नहीं, याद रख लेना डिस्ट्रीब्यूशन में। टू जेड्स कैपिटल, कितना अमाउंट है, इनकी ओल्ड रेशियो लिखो कितनी दे रखी है, five is to three is to two, लिख लो ओल्ड रेशियो ये रही, उसी में डिस्ट्रीब्यूट होगा ये five is to three is to two. कितना कितना आएगा यार लिख लो सिक्सटी थाउजेंड, ये तो टोटल करो सिक्सटी बना, इनको ऐड करते हो सिक्सटी को करते हो तो एक का तो बनेगा थर्टी थाउजेंड, लिख लो, एक का बनेगा एटीन थाउजेंड, एक का बनेगा ट्वेल्व थाउजेंड। कैसे आया वो भी लिख देते हैं यार। टोटल बना सिक्सटी, कहां से आया सिक्सटी, इन सबको ऐड करते हो ये एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट बन गया सिक्सटी। सिक्सटी को अब तीन जनों में डिस्ट्रीब्यूट करना है इस रेशियो में, तो पहले तो तीनों का सम लिखो ऐड करके और ऊपर उसका शेयर, ऐसे ही वाई का करो, अपॉन में तो टेन आएगा और ऊपर थ्री, ऐसे ही जेड का करो, इंटू करो टू बाई टेन, ये लो ये बन गया। ये क्लियर हो गया। ये तो क्वेश्चन हो गया हमारा पहला, ये तो एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट वाला था। इसमें एडवर्टीजमेंट सस्पेंस है जो रिटर्न ऑफ होगा, तो पहले तो इसकी नरेशन लिख दो, लिख दो accumulated profit and reserves distributed to old partner capital account, और ये भी लिख दो इन ओल्ड रेशियो। चलो जी, ये तो एक बन गया हमारा। अब करते हैं इसकी सेकेंड एंट्री, एडवर्टीजमेंट सस्पेंस को रिटर्न ऑफ करते हैं क्योंकि वो हमारी फिक्टिशियस एसेट्स हैं। तो जितने भी प्रॉफिट हैं पार्टनर को दे दो, जब पार्टनर को देंगे तो कैपिटल इंक्रीज होगी उनकी, इसलिए क्रेडिट होगी। अब लॉस है तो पार्टनर से लेना है लॉस फर्म ने, तो कैपिटल उनकी क्या होगी, डिक्रीज, तो कैपिटल को डेबिट करेंगे, एडवर्टीजमेंट सस्पेंस को क्रेडिट। तो ये तो पार्ट हो रहा है इसका पहला ए। ए में एक एंट्री तो ये पास होगी, एक रिटर्न ऑफ की करते हैं। वहां कैपिटल अकाउंट को करो डेबिट क्योंकि कैपिटल डिक्रीज होगी, नोट करना। एडवर्टीजमेंट सस्पेंस रिटर्न ऑफ हो रहे हैं, लिख दो कैपिटल अकाउंट डेबिट।
ऐसे ही लिखो यहाँ जेड्स कैपिटल अकाउंट डेबिट, कितना अमाउंट आएगा वो देखते हैं। पहले एडवर्टीजमेंट सस्पेंस अकाउंट लिख लें। चलो जी, ये दे रखा है आपको क्वेश्चन में ट्वेंटी फोर थाउजेंड, और ये कौन सी रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा याद रख लो, ओल्ड रेशियो में। ओल्ड रेशियो क्या दे रखी है, five is to three is to two में, ध्यान रख लो ओल्ड के अंदर। मैं लिख भी देता हूं यहां पर ओल्ड रेशियो। कोई भी चीज न्यू रेशियो में कभी नहीं होगी, याद रख लो। हमेशा हर आइटम ओल्ड रेशियो में राइट ऑफ करनी है तो भी ओल्ड रेशियो, डिस्ट्रीब्यूट करनी है तब भी ओल्ड रेशियो करते हो। तो इसका तो आ गया, पहले वाले का तो लिख लो ट्वेल्व थाउजेंड, दूसरे का आएगा सेवेंटी टू हंड्रेड, तीसरे का आएगा फोर्टी एट हंड्रेड। कैसे आया वो भी देख लो। ट्वेंटी फोर थाउजेंड लिखो पहले, जो तीनों का शेयर है वो डिनोमिनेटर बनाओ टेन और डिवाइड करो पहले ऊपर से, तो ये तो बन गया अपने आप ही हाफ होके ट्वेल्व थाउजेंड देखो। उसके बाद दूसरे का करो twelve thousand into denominator ten और ऊपर थ्री, ट्वेंटी फोर थ्री जा कर दो तो सेवेंटी टू, ऐसे ही तीसरे का कर दो और इंटू टू बाई टेन। ये क्लियर हो गया। क्यों डेबिट करें समझा दिया, क्योंकि ये लॉस था और कोई भी लॉस जब रिटर्न ऑफ होगा तो पार्टनर की कैपिटल डिक्रीज होगी, इसलिए डेबिट कर दिया। नरेशन लिख दो, नरेशन में लिख दो advertisement suspense return off by old partner, और ये भी लिख दो इन ओल्ड रेशियो। ये तो हो गया इसका फर्स्ट पार्ट। अब करते हैं इसका बी पार्ट। मैं बी पार्ट को रीड करता हूं, आप देखिए। लिखा है give the journal entry to distribute workman compensation reserve of seventy two thousand. हमें वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिजर्व को डिस्ट्रीब्यूट करने की एंट्री पास करनी है at the time of admission of Z, जब नए पार्टनर का एडमिशन हुआ जेड का। If there is no claim against it, यानी कि जितने का हमने रिजर्व बनाया था उसके अगेंस्ट में कोई क्लेम नहीं है। The firm has two partner X और वाई, तो, तो सारा डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे पार्टनर को। लिख दो workman compensation reserve account debit और टू कर दो एक्स कैपिटल, चलो जी, और टू कर दो वाई कैपिटल। जब भी हमें पार्टनर को कुछ देना होगा तो क्रेडिट करते हैं, मैंने आपको बताया था, यानी कि जब भी पार्टनर की कैपिटल इंक्रीज होगी तो क्रेडिट होगी। डब्ल्यू सी आर डेबिट लिखो, एब्रीवेशन मैं जहां भी लिख रहा हूं आपने नहीं लिखनी, आपने पूरी लिखनी है। सी ए पी का मतलब कैपिटल, आप पूरा लिख लेना। कितना दे रखा है सेवेंटी टू थाउजेंड। कौन सी रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा सेवेंटी टू, रेशियो मेंशन नहीं है, और जब रेशियो मेंशन ना हो तो इक्वल होगी, यानी कि जितने पार्टनर हैं उतनी लिख लो, वन is to one करते हो तो एक की तो आएगी सेवन थर्टी सिक्स थाउजेंड, दूसरे की भी आएगी थर्टी सिक्स थाउजेंड। ये रहा, कैसे आ गई थर्टी सिक्स, सेवेंटी टू को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया हमने, ये लिख लो सेवेंटी टू, क्योंकि दोनों का सेम है, अपोन में तो दोनों का लिखो, टोटल कितना बना टू, वो तो डिनोमिनेटर, ऊपर इसका शेयर, अच्छा उसका भी वन आएगा तो थर्टी सिक्स ही आएगा। ये क्लियर हो गया। अब नरेशन लिख दो, नरेशन में लिख दो workman compensation reserve credited to old partners, भी लिख दो इन ओल्ड रेशियो। चलो जी, ये तो एंट्री बन गई बी पार्ट की। अब करते हैं सी पार्ट इसका। सी पार्ट को रीड करता हूं, आप देखो लिखा हुआ है give the journal entry to distribute workman compensation reserve of seventy two thousand, amount उतना ही है जितना बी में था। At the time of admission of Z, If there is a claim of rupee forty eight thousand, कितने का क्लेम आ गया forty eight thousand against it, यानी कि जितने का हमने कॉम्पनसेशन बनाया था एम्प्लॉय का क्लेम आ गया forty eight thousand, rest amount ही पार्टनर को डिस्ट्रीब्यूट होगा। The firm has two partner X और वाई। कैसे करते हैं देखो, यही डब्ल्यू सी आर को तो डेबिट ही करो आप, यानी कि workman compensation reserve account debit. एक तो ये लिखो कितना अमाउंट है सेवेंटी टू, जितने का क्लेम आया पहले वो लिखेंगे, इसमें से वो एडजस्ट करेंगे, बचा हुआ जो रिजर्व होगा वो पार्टनर को डिस्ट्रीब्यूट होगा। या लिख दो to provision for workman compensation claim. चलो जी कितना अमाउंट आया है फोर्टी एट थाउजेंड लिख दो, ये रहा। बच कितना गया अब ट्वेंटी फोर, वो पार्टनर को डिस्ट्रीब्यूट कर दो, लिख दो एक्स कैपिटल अकाउंट और टू कर दो वाई कैपिटल अकाउंट। कितना अमाउंट देंगे वो भी बता देता हूं यहीं पर आपको। टोटल था आपके पास सेवेंटी टू थाउजेंड, नोट करना, out of which forty eight तो आपको देना ही पड़ गया क्लेम, बचा कितना है आपके पास ट्वेंटी फोर थाउजेंड। और ये कौन सी रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा वन is to one, क्योंकि रेशियो मेंशन नहीं है क्वेश्चन में। तो कितना मिल जाएगा इसको ट्वेल्व थाउजेंड, इसको भी ट्वेल्व थाउजेंड लिख दो। कहां से आ गया ट्वेल्व, ट्वेंटी फोर को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, ये रहा। क्लियर हो गया? हर स्टेप को सोच के लिखो, ये रहा, दूसरे का भी उतना ही आएगा। ये क्लियर हुआ? कि नरेशन लिख दो, नरेशन में लिख दो surplus workman compensation reserve credited to old partner, और ये भी लिख दो इन ओल्ड रेशियो। चलो जी ये बन गया हमारा, ये तो हो गया इसका सी पॉइंट। क्लियर हुआ? बहुत आसान था। ये दोबारा रिपीट करते हैं, आपने एब्रीवेशन कहीं पर भी यूज नहीं करनी जैसे हमने लिख दी है, आपने पूरी लिखनी है। सेवेंटी टू आपने रिजर्व बना रखा था, प्रॉफिट में से निकाल रखा था कि कल यदि वर्कर को कुछ कॉम्पनसेशन पे करना पड़े तो इसमें से एडजस्ट कर लेंगे। आपके पास कितना आया, बस अड़तालीस का क्लेम आ गया, तो बचा कितना हमारे पास चौबीस, वो पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट कर दो। चलो भाई अब करते हैं इसका डी पॉइंट। मैं डी पॉइंट को रीड करता हूं, आप देखो लिखा है गिव the journal entry, हमें जर्नल एंट्री पास करनी है to distribute investment fluctuation reserve of rupee twenty four thousand at the time of admission of Z. Z के टाइम पर इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व दिखा रखा है ट्वेंटी फोर थाउजेंड का, उसकी एंट्री पास करनी है। When investment market value, जरा ध्यान रखना, मार्केट वैल्यू दिखा रखी है इन्वेस्टमेंट की one lakh ten thousand, exist at one twenty, जबकि बैलेंस शीट में कितने की शो हो रही है वो वन ट्वेंटी, तो यानी कि इन्वेस्टमेंट पर हमें लॉस हो रहा है टेन थाउजेंड का, ये एडजस्ट हो जाएगा इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व के साथ, और जो रेस्ट बचेगा वो पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। The firm has two partners X and Y, firm के पास दो पार्टनर दे रखे हैं। अब कैसे करेंगे देखो, यहां यहां लिखो आप investment fluctuation reserve account debit चलो जी, कितने का दिखा रखा है, ट्वेंटी फोर थाउजेंड, लिख लो। अच्छा, हमारी इन्वेस्टमेंट टेन थाउजेंड से डिक्रीज हो गई क्योंकि बुक में तो एग्जिस्ट है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड की, बुक का मतलब बैलेंस शीट में, लेकिन उसकी मार्केट वैल्यू कितनी है ten thousand, one lakh ten thousand, तो टेन से डिक्रीज हुई है इन्वेस्टमेंट। तो जब भी असेट्स डिक्रीज है पहले तो उसको क्रेडिट कर दो, लिख दो इन्वेस्टमेंट कितने से डिक्रीज हुई आपकी, टेन थाउजेंड से, वो लिखो। ये समझ आया। अब हमारे पास जो रिजर्व बच गया पार्टनर को देने के लिए खाली फोर्टीन थाउजेंड बच गया, वो पार्टनर को डिस्ट्रीब्यूट कर दो। टू लिख दो एक्स कैपिटल अकाउंट और टू कर दो वाई कैपिटल अकाउंट। क्लियर हो गया भाई। ये जो आपने रिजर्व बनाया था फ्रॉम the profit, profit में से बनाया था, और किस लिए बनाया था कि आपकी इन्वेस्टमेंट में कोई फ्लक्चुएशन होगा, उसमें कोई लॉस होगा तो वो लॉस यहां से एडजस्ट हो जाएगा। तो हमने यहां एडजस्ट कर दिया तो बच कितना गया आपके यहाँ फोर्टीन, वो पार्टनर को डिस्ट्रीब्यूट कर दो उनकी ओल्ड रेशियो में। यहां लिख दो सेवन थाउजेंड एक का आएगा, सेवन एक का, कैसे आया वो भी समझा देता हूं। टोटल कितना है ट्वेंटी फोर थाउजेंड, ट्वेंटी फोर में से टेन तो एडजस्ट हो गए क्योंकि इन्वेस्टमेंट आपकी डिक्रीज हो गई, तो हमारे पास रिजर्व बच गया बस फोर्टीन थाउजेंड का, जो कि डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा इनकी इस रेशियो में। अच्छा, जब दोनों को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो दोनों का शेयर तो सेम है वन is to one, तो लिख दो वन बाई टू, दूसरे का भी उतना ही आएगा। ये क्लियर हो गई। इसकी नरेशन लिख दो, नरेशन में लिख दो surplus of investment fluctuation reserve credited to old partner capital account, और ये भी लिख दो इन ओल्ड रेशियो। ये इसकी नरेशन बन गई, काफी अच्छा था ये। तो भाई अब करते हैं इसका ई पॉइंट, लास्ट पॉइंट है ये लिखा हुआ है, give the journal entry to distribute general reserve of forty eight hundred. Forty eight hundred का जनरल रिजर्व है जो डिस्ट्रीब्यूट करना है at the time of admission of Z, when twenty percent of general reserve is to be transfer to investment fluctuation reserve. The firm has two partner X and Y. Twenty percent इसमें से आपको इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व के लिए ट्रांसफर करना है। अब कैसे करते हैं जरा वो देखते हैं। यहां लिखो, सबसे पहले जनरल रिजर्व डिस्ट्रीब्यूट करना है, जनरल रिजर्व को तो डेबिट कर दो। चलो जी, पहले जनरल रिजर्व लिख दो, कितना दे रखा है फोर्टी एट हंड्रेड, इसमें से कह रहे हैं ट्वेंटी परसेंट तो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व के लिए बचाना है, तो लिख दो to investment fluctuation reserve account. अब ट्वेंटी परसेंट करोगे तो नाइन सिक्सटी बनेगा, वो वो अभी करके दिखाता हूं कैसे बना। और जो बच गया वो पार्टनर को दे दो, लिख दो टू एक्स कैपिटल अकाउंट और टू कर दो वाई कैपिटल अकाउंट, कितना बचा वो भी आप देख लो, ये रहा। ये देखो, पहले तो ये नाइन सिक्सटी कैसे आया वो समझ लो, टोटल फोर्टी एट हंड्रेड है, उसका ट्वेंटी परसेंट करो जो कि आपने पार्टनर को नहीं देना, इस काम के लिए बचा के चलना इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व के लिए। ये रहा नाइन सिक्सटी। अब जो आपके पास बचता है वो पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, कितना बचता है वो भी देख लो। टोटल था फोर्टी एट, उसमें से नाइन सिक्सटी माइनस करो, करोगे आप अपने पास तो थ्री एट फोर जीरो आ जाएगा।
और ये डिस्ट्रीब्यूट कर दो उनकी रेशियो में, जब देनी रखी तो इक्वल हो गई, तो कितना कितना आ जाएगा, इसका लिखोगे वन नाइन टू जीरो, इसका भी लिखोगे वन थाउजेंड नाइन ट्वेंटी। कैसे आया, ये रहा three eight four zero into करो वन हाफ, ये रहा, उसका भी उतना ही आएगा क्योंकि रेशियो तो इक्वल है। तो ये क्लियर हो गया, ये था ये। इसकी नरेशन लिख दो, नरेशन में लिखो transfer of general reserve to investment fluctuation reserve and old partners capital account. चलो जी ये बन गया हमारा, क्लियर हो गया। ये था, ये काफी अच्छा क्वेश्चन था ये वाला। इसमें क्या था, टोटल आपके पास जनरल रिजर्व है जो पार्टनर को डिस्ट्रीब्यूट होना है, लेकिन वो कहते हैं इसमें से ट्वेंटी परसेंट तो रिजर्व कर लेना है, किस काम के लिए, I F R के लिए। I F R मतलब इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व के लिए। तो जो रेस्ट बच गया वो पार्टनर को दे दो। हमने रेस्ट कैसे निकाल लिया, अड़तालीस था, उसमें से जितना आपने रिजर्व कर लिया इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व के लिए वो माइनस कर दो, तो बचे हुए को डिस्ट्रीब्यूट कर दो पार्टनर में। चलो भाई अब करते हैं चौवन क्वेश्चन। इसमें भी दो पार्ट हैं, पहले फर्स्ट पार्ट को करते हैं फिर सेकंड को करते हैं। मैं रीड करता हूं क्वेश्चन, देखो लिखा है an extract of the balance sheet of Murari and Vohra sharing profit in the ratio of three is to two was as under. आपको कुछ लाइबिलिटी साइड में एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट रिजर्व दे रखे हैं और असेट साइड में भी दे रखा है एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर। नीचे एडजस्टमेंट पढ़ते हैं, लिखा हुआ है new partner Krishna was admitted for one fifth share of profit. एक तो न्यू पार्टनर एडमिट हुआ है Krishna. A claim on account of workman compensation reserve is estimated for rupee nine hundred. अब जरा लाइबिलिटी साइड चलते हैं, देखते हैं। देखो एक तो जनरल रिजर्व है जो पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट होगा, कॉन्टीजेंसी रिजर्व भी पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट होगा, पी एंड एल भी पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व भी डिस्ट्रीब्यूट, लेकिन उसके बारे में एडजस्टमेंट आ रही है। अच्छी तरह से असेट साइड पे चले जाओ, असेट्स में बैलेंस शीट में तो दिखा रखा है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, लेकिन ब्रैकेट में लिख दिया मार्केट वैल्यू उसकी रिड्यूस हो गई, तो वो सिक्स थाउजेंड कहां से एडजस्ट होंगे, अपने फ्लक्चुएशन रिजर्व से। उसके बाद वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिजर्व ये भी डिस्ट्रीब्यूट होगा, लेकिन इसकी भी एडजस्टमेंट है नीचे नाइन हंड्रेड। एक अच्छा पॉइंट आ रहा है एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड, जिसमें हम मिस्टेक करते हैं, आप याद रख लेना ये कभी भी डिस्ट्रीब्यूट नहीं होगा, it is a liability for the firm. इसको आप क्रेडिटर की तरह मान के चलो, जो आपको पे ऑफ करने हैं अपने एम्प्लॉय को, तो ये कभी डिस्ट्रीब्यूट नहीं होते, ध्यान रख लो। अब इसकी शुरुआत कैसे करेंगे, सारे रिजर्व को डेबिट कर लो जितने दे रखे हैं, लिखते जाओ। यहाँ पर आप सबसे पहले लिखा हुआ है जनरल रिजर्व, लिख दो इतना अमाउंट दे रखा है जनरल रिजर्व का थर्टी थाउजेंड, लिख दो थर्टी। उसके बाद दे रखा है कंटीजेंसी रिजर्व, वो लिखो कितना अमाउंट दे रखा है ट्वेंटी। जितने रिजर्व डिस्ट्रीब्यूटेबल है, पांच है शुरू के, सारे डिस्ट्रीब्यूट होंगे, खाली दो की एडजस्टमेंट आ रही है इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व की और वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिजर्व की, उनकी जैसे एडजस्टमेंट आएगी लिखते हैं। अगला लिखो पी एंड एल अकाउंट, ये भी आपको दे रखा है एटीन थाउजेंड, लिख दो एटीन। उसके बाद आगे दे रखा है इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व, लिख लो कितना दे रखा है, ये रहा नाइन थाउजेंड। ये मैंने पूरा नहीं लिखा, आप पूरा लिख लेना। अगला वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिजर्व लिख लो, ये कितना दे रखा है सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड, लिखो जी। ये तो हमने कॉपी करे अभी जो दे रखे थे, और टू करो यहाँ पर, एक तो आपके पास इन्वेस्टमेंट डिक्रीज हो गई, कितने अमाउंट से हुई वो लिखो, क्रेडिट करो क्योंकि असेट्स डिक्रीज हो रही है हमारी। वन ट्वेंटी की बुक में दे रखी है और वन लाख फोर्टीन थाउजेंड उसकी मार्केट वैल्यू रह गई, तो सिक्स से डिक्रीज हुई है, क्रेडिट करो सिक्स से। ये चीज क्लियर हुई। उसके बाद आपके पास क्लेम आ गया, पहले वो लिखो, यहाँ लिखो provision for workman compensation claim, amount लिख दो नाइन हंड्रेड दे रखा है क्वेश्चन में, ये दोनों दे रखे थे। अब जो बचेगा, यानी कि ये तो डेबिट साइड के टोटल हो गए हमारे और ये क्रेडिट साइड के, इन सबका टोटल करते हो तो sixty six thousand nine hundred बनेगा। ये पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट करो, ये माइनस करके लिख दो यहाँ पर। एक तो पार्टनर का नाम है Murari कैपिटल और दूसरे का नाम दे रखा है वोरा कैपिटल। नए पार्टनर का कोई रोल नहीं है, याद रख लेना। अच्छा कितना अमाउंट आएगा वो भी नोट करो। टोटल करते हो ऊपर का डेबिट साइड का वो बनता है sixty six thousand nine hundred और क्रेडिट साइड का बनता है सिक्सटी नाइन हंड्रेड, तो बच कितना गया आपके पास सिक्सटी। ये कौन सी रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, थ्री is to to में। ये डिस्ट्रीब्यूट कर दो Murari कैपिटल में और वोरा कैपिटल में। एक को करते हो तो थर्टी सिक्स थाउजेंड आ जाएगा, दूसरे को करोगे तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड आया कहां से वो भी देख लो। सिक्सटी थाउजेंड लिखो और अपोन में इन दोनों का सम कितना बनता है फाइव और ऊपर उसका शेयर। क्लियर है? ये तो ट्वेल्व थाउजेंड हो गया, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, ऐसे ही निकाल लो sixty into two by five. Clear हो गया? ये तो ये क्वेश्चन हो गया, ये चीज क्लियर हो गई, काफी अच्छा क्वेश्चन था। अब इसकी नरेशन लिख दो और नरेशन के अंदर आप लिख दो accumulated profit and reserve to old partner capital account, और ये भी लिख दो इन ओल्ड रेशियो। क्लियर हो गया? ये क्वेश्चन था हमारा ए पार्ट। अब करते हैं एडवर्टीजमेंट सस्पेंस को रिटर्न ऑफ। देखो जब भी रिटर्न ऑफ करेंगे तो पार्टनर कैपिटल अकाउंट डेबिट होंगे क्योंकि पार्टनर को लॉस है, उनकी कैपिटल डिक्रीज होगी। लिख दो यहां पर आप, पार्टनर आपको दे रखा है Murari डेबिट, दूसरा लिख दो वोरा कैपिटल अकाउंट, दो दे रखे हैं आपको वोरा कैपिटल अकाउंट, लिख दो एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर अकाउंट। चलो जी कितना अमाउंट है सिक्स थाउजेंड। कौन सी रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा नोट करो उनकी ओल्ड रेशियो में। ओल्ड रेशियो कितनी दे रखी है थ्री is to to. एक को बनेगा थर्टी सिक्स हंड्रेड करोगे तो दूसरे का बनेगा ट्वेंटी फोर हंड्रेड। कैसे आया कर लो, सिक्स थाउजेंड है, दोनों का सम करो कितना बना फाइव, कर दो थ्री। क्लियर हो गया? ऐसे ही दूसरे का कर दो, सिक्स थाउजेंड, डिनोमिनेटर तो दोनों का सम ही रहेगा फाइव, और ऊपर इसका शेयर दूसरे वाले का ये रहा, ये ट्वेंटी फोर। नरेशन लिख दो, नरेशन में लिख दो एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर रिटर्न ऑफ। चलो जी, ये क्वेश्चन हो गया हमारा इसका ए पार्ट पूरा कंप्लीट। अब अब करते हैं इसका बी पार्ट। मैं क्वेश्चन को रीड करता हूं, आप देखो लिखा हुआ है A B and C were partners sharing profit and losses in the ratio of six is to three is to one. तीन पार्टनर है, उनका रेशियो दे रखा है। They take D into partnership with effect from first April two thousand twenty three. उन्होंने डी को एडमिट किया अपने यहाँ। The new profit sharing ratio between A B C and D will be three is to three is to three is to one. New ratio भी गिवन है। They also decided to record the effect of the following without affecting their book value by passing a adjustment entry. इसमें हमने डिस्ट्रीब्यूट नहीं करना, एडजस्टमेंट एंट्री पास करनी है। जनरल रिजर्व दे रखा है, कॉन्टीजेंसी रिजर्व दे रखा है, प्रॉफिट एंड लॉस दे रखा है और एडवर्टीजमेंट सस्पेंस लॉस है। नीचे लिखा है pass the necessary adjustment entry through the partners current account, यानी कि जितनी भी आइटम दे रखी है इनको डिस्ट्रीब्यूट नहीं करेंगे, सेक्रीफाइसिंग पार्टनर को क्रेडिट करेंगे, गेनिंग पार्टनर को डेबिट। जो मैंने आपको बता रखा है gaining partner account debit to sacrificing partner. अब कैसे करते हैं देखते हैं। तो जी अब यहाँ आ जाओ, पहले जर्नल एंट्री से पहले वर्किंग नोट्स पे। वर्किंग नोट पे पार्टनर के नाम लिख लो। आपको तीन पार्टनर दे रखे हैं ए बी सी, उनका रेशियो दे रखा है six is to three is to one, it is the old ratio, note करना। अच्छा, उसके बाद उन्होंने न्यू रेशियो डिसाइड कर लिया, कितना हो गया उनका न्यू रेशियो, ये रहा, एक और एडमिट हो गया, उनका न्यू रेशियो आ रहा है three is to three is to three is to one, it is the new ratio. इसका यूज क्या है, इससे हम सेक्रीफाइस रेशियो निकाल लेंगे। हमें यहाँ दो रेशियो तो पता ही चल गए, ओल्ड रेशियो भी पता चल गया और न्यू रेशियो भी। सेक्रीफाइस रेशियो निकाल लो, हेडिंग डाल दो calculation of sacrifice ratio, ratio का फार्मूला भी लिख दो, old ratio minus new ratio. आपको याद हो हमेशा न्यू पार्टनर को गेन होगा, ध्यान रख लेना। न्यू पार्टनर कभी सेक्रीफाइस नहीं करता। वो अभी वैसे यहाँ दिखा भी देते हैं कैसे गेन होगा, जिसका माइनस में आएगा गेन है। लिखते जाओ ए का, ए का शेयर है सिक्स बाई टेन, कैसे आया ये रहा। बी का भी लिख दो old ratio three by ten, ऐसे ही सी का लिख दो three by one by ten, और डी का देखो ओल्ड रेशियो है ही नहीं तो जीरो। आपको ये दिखाता हूं कि गेन कैसे हुआ डी को। माइनस करो न्यू रेशियो, न्यू रेशियो दे रखा है थ्री बाई टेन, ये रहा, इन तीनों का सम करोगे तो टेन, ऐसे इसका भी थ्री बाई टेन, इसका भी थ्री बाई टेन और इसका वन बाई टेन। अब निकालते हैं यहाँ। अच्छा, क्योंकि दोनों के देखो बेस इक्वल है, डायरेक्ट ही कर दो, कितना आ गया थ्री बाई टेन। इसने तो करा है सेक्रीफाइस, नोट करो पॉजिटिव आ रहा है, नेगेटिव होगा तो गेन होगा। इसका करो तो इसको नो गेन नो सेक्रीफाइस, इसका करते हो तो माइनस में आ गया, नोट करो टू बाई टेन, और इसका भी माइनस में आ गया, इसका तो आना ही माइनस में था, गेन करता है। जो ओल्ड में भी कोई माइनस में निकल जाए तो वो भी गेन करता है। तो दो पार्टनर को तो गेन हो रहा है और दो पार्टनर, एक पार्टनर सेक्रीफाइस कर रहा है। अब कैसे निकलेगा वो देखो ये रहा।
ये दो पार्टनर तो जर्नल में डेबिट होंगे और ये पार्टनर क्रेडिट, क्योंकि जर्नल एंट्री क्या बता रखी है, मगअप कर लो, एडमिशन में भी काम आएगी, रिटायरमेंट में भी, डेथ में भी। Gaining partner account debit to sacrificing, ये एंट्री हम क्यों कर रहे हैं, क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि एडजस्टमेंट एंट्री पास करो, यानी कि जो आइटम दे रखी है उनको डिस्ट्रीब्यूट नहीं करना, उनकी एक एडजस्टमेंट करो, जितने अमाउंट का गेन हो रहा है वो लिख दो, जितने का सेक्रीफाइस है वो लिख दो। तो जी अब यहाँ लिखते हैं जो जो आइटम आपको दे रखी है। देखो एक तो आपको जनरल रिजर्व दे रखा है, वो लिख लो, जनरल रिजर्व दे रखा है वन लाख फिफ्टी। के बाद कॉन्टीजेंसी रिजर्व कितना दे रखा है सिक्सटी थाउजेंड। उसके बाद एक और दे रखा है profit and loss credit balance, favourable balance है, कितना दे रखा है नाइन्टी, लिख लो। ये सारे तो डिस्ट्रीब्यूटेबल आइटम है, ये प्रॉफिट है, लेकिन एक लॉस भी है, उसको माइनस करो एडवर्टीजमेंट। क्यों माइनस कर रहे हैं, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूट तो हम कर नहीं रहे, क्वेश्चन में कह रखा है कि हमने इनको डिस्ट्रीब्यूट नहीं करना। कितना अमाउंट है पहले लिख लें, उसके बाद समझाता हूं आपको। ये माइनस का है। ओवरऑल आप चेक करोगे तो वन लाख एट्टी थाउजेंड आ रहा है जो पार्टनर को देना नहीं है। इसके अंदर जितना पार्टनर को गेन हुआ वो निकाल लाओ, जितना सेक्रीफाइस हुआ वो निकाल लाओ, और वो भी उनके करंट अकाउंट के थ्रू। ये टोटल वन एट्टी आया है। अब कैसे होगा वो जरा देखो, यहाँ जर्नल एंट्री पे चलते हैं। जर्नल पे आओ, कौन गेन कर रहा है, दो पार्टनर, लिख लो सीज करंट अकाउंट डेबिट, और यहाँ लिखो दूसरे का डी करंट अकाउंट, और टू कर दो ए एज करंट अकाउंट। सारा काम करंट अकाउंट के थ्रू करना है क्योंकि क्वेश्चन में मेंशन है। वैल्यू कैसे आएगी, अब वैल्यू देखते हैं। देखो टोटल वन एट्टी है, लिख लो वन लाख एट्टी, इसका जो गेन हुआ उससे मल्टीप्लाई करो। गेन हो रहा है इसको सी को टू बाई टेन, मल्टीप्लाई कर दो टू बाई टेन, ये तो आ गया थर्टी सिक्स थाउजेंड, लिख दो। उसके बाद फिर दोबारा वन एट्टी लिखो, ये रहा, इंटू करो उसका डी का शेयर माइनस में one by ten, one ten करते हो तो एटीन थाउजेंड। ए ने सेक्रीफाइस किया था तो सेक्रीफाइस को क्रेडिट करते हैं, वैल्यू यही लिखोगे, और जितना इसका शेयर सेक्रीफाइस हो गया कितना थ्री बाई टेन, कितना बन गया फिफ्टी फोर थाउजेंड। ये तो इसकी एंट्री बन गई। अब इसकी नरेशन लिख दो, adjustment for reserve profit and losses. चलो जी ये नरेशन बन गई। काफी अच्छा क्वेश्चन था ये। हमने इसमें डिस्ट्रीब्यूट क्यों नहीं करा, ये हमने change in profit sharing ratio में भी कर रखा है कि जब हम किसी चीज को टच नहीं करते यानी कि डिस्ट्रीब्यूट नहीं करते तो उसकी फिर gaining to sacrificing entry pass करते हैं। इस क्वेश्चन में क्लियर लिखा था एडजस्टमेंट एंट्री पास करो। जब लिखा जाए सिंगल एंट्री पास करो, एडजस्टमेंट एंट्री पास करो, या लिखा जाए विदाउट अफेक्टिंग these figures, इनको टच किए बिना एंट्री पास करो, तो हमेशा गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग में एंट्री बनेगी। तो ये क्लियर हो गया। तो आज हमारे अब ये चौवन तक कंप्लीट हो गए। नेक्स्ट क्लास में आगे कंटिन्यू करते हैं। आप यहां तक प्रैक्टिस करो। कोई भी डाउट लगता है you will ask in comment section. आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है प्लीज इसको लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video. Next class में जल्दी ही मिलते हैं।